हाय, मैं हूँ योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। alia bhatt की फिल्म गंगूबाई की शूटिंग हाल ही में कंप्लीट हुई थी। संजय लीला भंसाली की ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा बज़ में बनी हुई है जब से इस फिल्म को अनाउंस किया गया है। बता दें अब इस फिल्म के रिलीज़ को लेकर एक बड़ी अनाउंसमेंट सामने आ रही है। काफ़ी टाइम से ऐसा बताया जा रहा था कि ये फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हो सकती है, लेकिन अब अगर ताज़ा रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा बताया जा रहा है कि ये संजय लीला भंसाली की one of the most awaited projects में से एक है, जिसकी वजह से संजय लीला भंसाली और मेकर्स नहीं चाहते कि इस फिल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ करें, बल्कि थिएटर्स में ब्लॉकबस्टर रिलीज़ हो इस फिल्म का। बॉलीवुड एक्ट्रेस ananya pandey जब से इस इंडस्ट्री में आई हैं तब से वो साइबर बुलिंग के एंटी रही हैं और उन्होंने सो पॉजिटिव करके एक ऑर्गेनाइजेशन भी खोला था जहां वो एंटी साइबर बुलिंग को सपोर्ट करती हैं। इसी के चलते एक बार फिर एंटी साइबर बुलिंग के सपोर्ट में ananya pandey एक बार फिर नजर आईं। ananya pandey ने कोलैबोरेट किया मुंबई पुलिस के साइबर क्राइम ब्रांच के साथ अवेयरनेस रेस करने के लिए साइबर बुलिंग के चलते। एंटी साइबर बुलिंग को सपोर्ट करना ananya pandey काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली महसूस करती हैं क्योंकि वो खुद साइबर बुली की शिकार रह चुकी हैं। बॉलीवुड एक्टर अक्षय कुमार काफ़ी वर्सेटाइल एक्टर माने जाते हैं और बैक टू बैक फिल्में शूट करते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि अपकमिंग फिल्म रक्षाबंधन के लिए अक्षय कुमार ने थोड़ा सा वेट गेन किया है। कुल मिलाकर अक्षय कुमार ने 5 केजी का वेट गेन किया है इस फिल्म के लिए। वहीं बता दें कि फिल्म सूर्यवंशी में अक्षय कुमार का लीन लुक नजर आने वाला है कॉप के किरदार में, और उसके ही ऑपोजिट लुक में नजर आएंगे अक्षय कुमार रक्षाबंधन में। रक्षाबंधन में अक्षय कुमार के साथ भूमि पेडनेकर भी नजर आने वाली हैं। भूमि और अक्षय का ये सेकंड कोलैबोरेशन होने जा रहा है फिल्म टॉयलेट एक प्रेम कथा के बाद। रिसेंटली हमने आपको इस बात की खबर दी थी कि रणवीर सिंह फाइनली अपना टेलीविज़न डेब्यू देने जा रहे हैं एज अ होस्ट। जी हाँ, एक फ्रेश नया शो सामने आ रहा है जिसका नाम है द बिग पिक्चर। इसी को होस्ट करते हुए नजर आने वाले हैं एक्टर रणवीर सिंह और ये नया टीवी शो जो है इसकी रजिस्ट्रेशन 17 जुलाई से शुरू होने जा रही है। रणवीर सिंह को एज अ होस्ट के किरदार में देखने के लिए फैंस काफ़ी एक्साइटेड हैं। अब तक हमने कई एक्टर्स को टीवी पर एज होस्ट देखा है, जैसे कि सलमान खान छा गए हैं टेलीविज़न की दुनिया में बिग बॉस होस्ट करते हुए, वहीं अमिताभ बच्चन भी केबीसी होस्ट करते हुए टेलीविज़न इंडस्ट्री में राज करते हुए नजर आ रहे हैं।
कुछ समय पहले ही एक्ट्रेस एवलिन शर्मा की शादी की खबर सामने आई थी कि उन्होंने डॉक्टर तनुष भिंडी के साथ शादी कर ली है। ये एक डेंटल सर्जन है और उनकी एक प्राइवेट सेरेमनी हुई थी 15 मई को। ये जो डेंटल सर्जन है वो ऑस्ट्रेलियन बेस्ड डेंटल सर्जन है जिससे शादी की एवलिन शर्मा ने। अब बता दें कि ये कपल अपना फर्स्ट चाइल्ड एक्सपेक्ट कर रही है और इसी के चलते ये कपल काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। 2019 में एक्ट्रेस ने अपनी एंगेजमेंट अनाउंस की थी। एक्ट्रेस एवलिन शर्मा को हमने लास्ट देखा था फिल्म साहो में श्रद्धा कपूर और प्रभास के साथ। हरभजन सिंह और उनकी वाइफ गीता ने अपने सेकेंड चाइल्ड को welcome किया। गीता ने जन्म दिया एक बेबी बॉय को और इसी के चलते हरभजन सिंह ने अपने सोशल मीडिया INSTAGRAM पर इस बात की अनाउंसमेंट की कि उन्होंने अपने सेकेंड बेबी को welcome कर लिया है। गीता और हरभजन सिंह ब्लेस्ड है एक बेबी बॉय के साथ। हरभजन सिंह ने एक फ़ोटो शेयर करते हुए लिखा, A new little hand for us to hold. His love is grand, precious as gold. A wonderful gift so special and sweet. Our hearts are full, our lives complete. We thank the Almighty for blessing us with a healthy baby boy. Both Geeta and the baby are doing fine. We are overwhelmed with joy and would like to extend our gratitude to all our well-wishers for their constant love and support. Hrithik Roshan की कई सारे फिल्में पाइपलाइन में बनी हुई हैं, जैसे कि विक्रम वेधा का रीमेक और साथ ही में ऋतिक रोशन दीपिका पादुकोण के साथ नजर आने वाले हैं फिल्म फाइटर में। इसके अलावा ऋतिक क्रिश 4 के भी प्रेपरेशंस कर रहे हैं। वहीं अगर हम विक्रम वेधा के रीमेक के बारे में बात करें तो इस फिल्म में ऋतिक रोशन के साथ सैफ अली खान भी नज़र आने वाले हैं। इस फिल्म से एक नया अपडेट सामने आया है। बताया जा रहा है कि इस फिल्म पर काम बहुत जल्द शुरू हो जाएगा। इस फिल्म की रिलीज़ को लेकर एक नया अपडेट सामने आया है। कहा जा रहा है कि ये फिल्म 30 सितंबर 2022 यानी कि अगले साल रिलीज़ होगी। आए दिन कोविड 19 के नए वेरिएंट सुनने में आते हैं। वहीं इन दिनों इंडिया में भी डेल्टा वेरिएंट के कई केसेस सामने आ रहे हैं। इसी के चलते साउथ मुंबई में भी कई सारे डेल्टा वेरिएंट के केसेस सामने आए। बॉलीवुड एक्टर सुनील शेट्टी का अपार्टमेंट साउथ मुंबई में है, जिसे सील कर दिया गया है क्योंकि उनके बिल्डिंग में 3 डेल्टा वेरिएंट कोविड 19 केसेस पाए गए, जिसकी वजह से जब ये खबर सामने आई तब तुरंत ही उनके बिल्डिंग को सील कर दिया गया था। करंटली एक्टर और उनके फैमिली मेंबर्स की हेल्थ बिल्कुल ठीक है।
फैंस ने किया कंपेयर Janhvi Kapoor को काइली जेनर के साथ। Janhvi Kapoor अपने INSTAGRAM पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आती हैं। आए दिन Janhvi Kapoor अपने मेस्मराइजिंग फ़ोटो शेयर करती रहती हैं अपने फैंस और फॉलोअर्स के साथ। हाल ही में Janhvi Kapoor ने बेज टाइट ड्रेस में कुछ फ़ोटो शेयर किए हैं, जिसके बाद फैंस ने जाह्नवी के इस लुक को देखकर उनको कंपेयर कर लिया है हॉलीवुड सेंसेशन काइली जेनर के साथ। Janhvi Kapoor इन तस्वीरों में काफ़ी स्टनिंग नज़र आ रही हैं। उनका जो बॉडी शेप है वो भी काइली जेनर जैसा लग रहा है, जिसके चलते फैंस ने कहा कि वो बिल्कुल काइली जेनर की तरह रिजेंबल कर रही हैं। अनुष्का शर्मा हाल ही में एक न्यू मॉम बनी है। उन्होंने छः महीने पहले अपनी बेटी वामिका को जन्म दिया था और आज छः महीने एग्जैक्ट हो चुके हैं। वामिका के छः महीने की खुशी में विराट, अनुष्का और वामिका ने सेलिब्रेट किया। वहीं उनको एक पिकनिक में देखा गया एक पार्क में, जिसकी फ़ोटोज़ भी सामने आई। अनुष्का शर्मा ने अपनी प्रेगनेंसी विराट कोहली के साथ लास्ट ईयर अनाउंस की थी, जिसे सुनकर फैंस काफ़ी एक्साइटेड हो गए थे क्योंकि ये उनकी पहली प्रेगनेंसी की अनाउंसमेंट थी। वहीं अनुष्का शर्मा हमें वापस से बॉलीवुड फिल्मों में बहुत जल्द नज़र आने वाली हैं।
आज के लिए इतना ही। लेटेस्ट Bollywood News और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.